Hello friends, welcome back to my channel. तो आज बना रही हूँ मैं मीठे शक्कर पारे, या आप इसको मीठा बिस्किट भी कह सकते हैं। तो यहाँ मैं ले रही हूँ गेहूँ का आटा, डेढ़ कप गेहूँ का आटा ले रही हूँ मैं। तो आप इसकी जगह आधा आटा और आधा मैदा भी ले सकते हो। अब वन फोर्थ कप मैं डाल रही हूँ रिफाइंड ऑयल, इसकी जगह आप घी भी डाल सकते हो। तो आधा कप चीनी को मैं पीस दूँगी इसमें, और इसमें मैंने वन फोर्थ कप नारियल का बूरा भी डाला है, जो डालना बहुत ज़रूरी है, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो जो मेज़रमेंट मैंने बता रखा है इसी मेज़रमेंट से करना, तो एकदम आपका परफेक्ट बनेगा। और इसको अब इसमें डाल दूँगी मैं पिसी हुई चीनी, जो मैंने आधा कप चीनी पिसी थी ना, वो पूरा इसमें डाल देंगे। और इसमें आप आधा चम्मच इलायची पाउडर भी डाल सकते हो, उससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे चीनी के साथ। और अब मैं इसका डो बनाऊँगी दूध से, जो कि मैंने वन फोर्थ कप ही दूध इसमें डालना है। आप इसकी जगह पानी भी डाल सकते हो। तो दूध से भी इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। पानी से ये है कि आप इसको कम से कम एक महीने तक चला सकते हो, और दूध से अगर बनाओगे तो कम से कम आठ से दस दिन ही ये चलता है। दूध से बना हुआ ज़्यादा लंबे टाइम तक नहीं चल सकता। वैसे तो ये बचता ही नहीं है, लेकिन फिर भी दूध से कम इसका वो होता है, आठ से दस दिन से ज़्यादा इसको नहीं रखना चाहिए। तो वन फोर्थ कप मैंने इसमें दूध डाल दिया है। वन फोर्थ कप ही इसके पूरे आटे के लिए एकदम पूरा मेज़रमेंट एकदम सही है, क्योंकि चीनी इसमें पड़ी हुई है तो चीनी जो है दूध डालते ही इसमें पिघल जाएगी, तो चीनी भी पानी छोड़ने लग जाएगी। तो आटा हमने एकदम टाइट ही लगाना है। अगर थोड़ा बहुत ऊपर नीचे आटा हो जाए तो आप एक डेढ़ चम्मच इसमें दूध और डाल सकते हो ऊपर से, लेकिन इसको आटे को ना एकदम रफली गूंदना, बहुत ज़्यादा जैसे रोटी के लिए गूंदते हैं वैसे इसको नहीं बनाना है। तो जैसा आप इसको हाथ से तोड़ोगे ना तो ये बिखर सा जाएगा इसका, एकदम जैसे रोटी का डो बनाते हैं ना उस टाइप से ये नहीं बनेगा। तो ऐसे ही इसको आपने गूँथना है। और इसका एक डो ले लेंगे जितना भी आपको चाहिए। तो मैं ऐसे बता रही हूँ आपको, आप छोटे छोटे डो भी इस टाइप से ले सकते हो। थोड़ा इसको हाथ से ही प्रेस करना है, क्योंकि बेलन से हम इसको नहीं बेल सकते, मीठा है चिपक जाएगा उसमें। तो पहले सरफेस पे आप घी या तेल कुछ भी लगा देना, उसके बाद लोई रखना, उसको हल्के से हाथ से आपने प्रेस करना है, क्योंकि थोड़ा मोटा ही इसको रखना है हमने। और इसके हम चारों कोनों को काट देंगे ऐसी पकड़ करके। और आपको जितने इसकी मोटाई चाहिए, वो भी जितनी इसकी चौड़ाई चाहिए आप उस हिसाब से काट सकते हो। जैसे शक्कर पारे या नमक पारे जो भी बनाते हैं उस हिसाब से भी आप इसको बना सकते हो। या इस टाइप से जैसे मैंने काट दिया इसके चारों कोनों, तो जैसे इतना चौड़ा चौड़ा सा बन गया ना, तो ये बिस्किट वाला शेप बन गया। तो इस टाइप से अभी आप बना सकते हो। और मोटाई इसकी यही होनी चाहिए जो मैं आपको दिखा रही हूँ। और चाहो तो आप इसके भी छोटे पीस कर सकते हो, इस टाइप से भी रख सकते हो और छोटे पीस भी कर सकते हो। तो मैं आपको आगे बताती हूँ। और जो ये आपने किनारे किनारे से निकाला ना, ये बर्बाद नहीं हुआ, इसमें थोड़ा सा मैंने और आटा लगा दिया है। और इसको भी फिर मैं वैसे ही काट रही हूँ, चारों साइड से कोने इसके हम काट देंगे ऐसे ही में।
और आप इसको हाथ पे भी रख के कर सकते हो। जैसे हाथ पे रख दोगे ना तो धीरे धीरे से इसके चारों कोनों को काट देना और उससे भी ये बन जाता है। तो इतनी मोटाई और इतनी चौड़ाई आप रखोगे तो बिस्किट वाला शेप लग जाएगा इसका और छोटा आपको करना तो आप इस टाइप से कर सकते हो। जैसे मैं हाथ में रख करके आपको दिखा रही हूँ तो इस टाइप से भी कर सकते हो तो ये शक्करपारा टाइप का बन जाएगा। तो जैसी आपकी इच्छा हो आप वैसे इसको कर सकते हो। तो ये मैंने बना दिए हैं, ये आधे इसमें से तो चलो उनको फ्राई करते हैं। तो यहाँ मैंने रिफाइंड ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया है। तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, बस इतना करना है कि जैसे हम इसको डालें तो हल्के से बुलबुले इसमें आ जाए। तो इसको मैं एक बारी में उतना ही डालना जितने कि आपके कढ़ाई में जगह हो इसको डालने के लिए। और इसको एकदम से पलटना मत, क्योंकि मीठा है तो ये बहुत सॉफ्ट रहेगा पहले। तो इसको एक बार नीचे से अच्छे से सिकने देना और उसके बाद इसको पलटना है। तो गैस की फ्लेम अभी एक टाइम के लिए हमने लो ही रखनी है, बिल्कुल हाई नहीं करनी, क्योंकि ये मोटे हैं थोड़े से तो अंदर से अच्छे से इसको सीख जाना चाहिए। तो लो फ्लेम पे ही हम इसको पका देंगे। तो सात से आठ मिनट इसको लग जाएँगे पकने में। तो अब इसको पलट देते हैं। तो नीचे से अच्छा सा सिक गया है ये, एक बारी का मैंने इसको पलट दिया है। अभी भी लो फ्लेम पे ही इसको पकाना है क्योंकि थोड़े से मोटे हैं। तो इसको हमने लो फ्लेम पे ये सात से आठ मिनट के लिए इसको पकाना है। बीच बीच में इसको थोड़ा सा पलटते रहेंगे, ऐसी जैसे मैं पलट रही हूँ। अब हम थोड़ा सा इसको आराम से पलट सकते हैं। तो जब स्टार्टिंग में पलटे ना तो उस टाइम पे थोड़ा सा आराम से पलटना, क्योंकि जब फर्स्ट टाइम पलट रहे होते तो उस टाइम ये टूट सकते हैं। तो अब ये अच्छे से हम सिक गए हैं तो चलिए इसको निकाल देते हैं। तो कितना प्यारा इसका कलर आ गया। तो आप इसको कभी भी बना सकते हो, छोटी मोटी भूख लगी हो तब भी इसको बना सकते हो, बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हो, क्योंकि आटे के हैं, पौष्टिक तो हैं ही ये। तो आप इसको कभी भी जब आपका मन हो बना के और डब्बे में स्टोर कर सकते हो। बस ये दूध से बने हुए हैं तो ये ज़्यादा दिन नहीं टिकेंगे। वैसे भी ये कहाँ ज़्यादा दिन टिकने वाले, एक बार बन गए तो ये दो दिन भी मुश्किल से चलते हैं। और अगर आपको लंबे टाइम के लिए चाहिए तो आप इसको दूध की जगह पानी इसमें मिक्स कर देना, तो वो आपका एक महीने के करीब चल जाएगा। तो ये फटाफट से सिक गए हैं गोल्डन कलर और इसमें कितना अच्छा लग रहा है, किनारे किनारे से सारी परतें फटी हुई हैं। तो बना दिए हैं मैंने सारे, तोड़ के आपको दिखा दिए। अंदर से बिल्कुल इस टाइप से सॉफ्ट बने रहते हैं, हाथ से बहुत जल्दी टूट जाते हैं। ठंडे होने पर हल्के से कड़क थोड़ा हो जाएँगे क्योंकि इसमें हमने चीनी डाल रखा है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और आप इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई करना और इन्जॉय करना।